So hey guys, फिर से स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में अगर आप लोग Realme का डिवाइस यूज़ करते हो तो आपका नोटिफिकेशन पैनल चेंज नहीं होता होगा आपको MIUI 12 का अगर नोटिफिकेशन पैनल चाहिए तो आप लोग इसको कैसे यूज़ करें So मैं MIUI 12 का नोटिफिकेशन पैनल यहां पर यूज़ कर रहा हूँ और बिना किसी लैक के बहुत अच्छे तरीके से वर्क भी कर रहा है कोई भी इशू मुझे देखने को नहीं मिल रहा अब बात करें अपने सेटिंग में तो सेटिंग में जाकर के आप लोगों को बता दूँ मैं डिवाईस जो उज़ कर रहा हूँ रियल में 2 प्रो है फिर बाद में मत बोना भाई तो MI का ही दिवाईस ईुज़ कर रहा है और हमें बना रहा है थीम यूज़ करके तो यहाँ पर आप लोग देख लें RMX 1801 और Realme 2 Pro Devices यूज़ कर रहा हूँ और Official Realme UI के अपडेट के उपर हूँ आप चाहे ColorOS 6 के उपर ही क्यों ना हो अगर आप लोग MIUI 12 का नोटिफिकेशन पैनल चाहते हो इस टाइप का आप लोगों को अपनी लॉग स्कीन के उपर बता दूँ तो MIUI 12 का नोटिफिकेशन पैनल बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर वर्क कर रहा है बाइफाई आपका सब कुछ यहाँ पर वर्क कर रहा है कोई वी इशू आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहा तो आप भी कुछ इस टाइप का MIUI 12 का नोटिफिकेशन पैनल यूस करना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक एप्लिकेशन का लिंक मिलेगा वो आप लोगों को देखने को मिलीगी एप्लिकेशन आप लोगों को बता दूँ अप इन्फो में जाकर के उस अप्लिकेशन का नाम है मी कंट्रोल सेंटर आपको यह एप्लिकेशन देखने को मिलेगी जाकर के इस अप्लिकेशन को एक बाद ट्राइ कर लेना मैं बूल रहा हूं बहुत ही बड़िया आप लोगों को यह अप्लिकेशन मिलती है आपको play store के उपर available मिल जाएगी नहीं तो मैं इसका link आपको description में provide करवा दूँगा इसको जैसे आप download करोगे और download करने के बाद open कीजिए तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा के बाद friends आपको सबसे पहले इसको enable करना है यानि की running के उपर आप लोगो को click करना है और जो भी permission ये application आपसे मांग रही होगी उस permissions को आपको unlock कर देना है उसके बाद आपके शामने आते हैं दो center आपको इन में से कोई को भी choose कर लेना मैं notification state को choose करता हूँ उसके बाद आती है layout आपको इसमें कुछ changes करनी हो अपने top bar में notification panel add करने हो और कुछ भी columns add करने हो तो आप लोग यहां से कर सकते हो उसके बाद एक colors आपको कैसे colors रखने है मैंने transparent ही रखा है मैंने कोई और यहां पर नहीं किया जो देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है अब friends आपको बता दूँ यहां पर कुछ permissions ऐसी हैं जो आपको unlock करनी ही पड़ेंगी तब ही आपके devices में यह work करेगा अब अगर आप लोग देखें मेरा notification panel तो आप लोगों को पूरा का पूरा meiui 12 का जो notification panel है वो देखने को मलता है literally इस टाइब को notification panel पहले आपने नहीं दे से notification panel और left side से आपकी notification निकलती है तो यहां पर बैसा ही सेम आप लोगों को देखने को मलता है अगर आपको यूज करना है तो link में आपको description में देखेंगा जाकर कर लेना और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करना और आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंडर के जो ब प्रस कर लें